नमस्कार दोस्तों, मार्केट एनालिसिस के वीडियो में आपका स्वागत है। आज पहली बार ऐसा है कि हमने ब्लैक ट्यूसडे देखा है, क्योंकि ज़्यादातर हमको देखने को मिलता है ब्लैक फ्राइडे होता है, ब्लैक मंडे होता है। Thanks to BJP and the poll, जो एग्जिट पोल आया था वहाँ पे जो हमें बताया गया, दिखाया गया पोल में, उससे यहाँ पे काफ़ी यानी कि 20% वेरिएंस था जो सीट आया। अभी क्वेश्चन ये है कि बीजेपी क्या सरकार बनाएगी कि नहीं, या फिर जो एनडीए वाले हैं वो इंडिया अलायंस के साथ मिक्स होके वो लोग गवर्नमेंट बनाएंगे। तो अभी अनसर्टिनिटी है, तो उसकी वजह से हमको देखने को मिला था कि एक टाइम पे 10% भी नीचे था। मैं आज ट्रैवलिंग कर रहा था तो मैंने सुबह ट्रेड करके फिर मैं, अ, नहीं कोई भी ट्रेड नहीं लिया था। तो जो था वो मेरे पास ट्रेडर था, बहुत दूर का था, 45,000 था एंड 50,000 का था वो। फिर मैं जब लैंड हुआ मैंने वो उसको फिर यहाँ पे बुक किया था। तो मेरे पास, अ, अभी कोई पोजीशन नहीं है, अ, और कल देखते हैं फिर यहाँ पे कैसे ट्रेड होता है। अभी भी मेरा एक्सपेक्टेशन है यहाँ से नीचे जा सकता है, क्योंकि ज़्यादातर क्या होता है कि रिजल्ट आने के बाद में यहाँ पे जो एडजस्टमेंट होता है, यानी कि अभी गवर्नमेंट बनेगा नहीं बनेगा वो भी न्यूज़ आएगा, और उसके बाद में आज अभी भी यहाँ पे जो काउंट चल रहा है वो फाइनल फिगर क्या आता है उसके बाद में यहाँ पे डिसाइड होगा, 2-3 दिन लगेगा। जिस हिसाब से पैनिक यहाँ पे फॉल आया हुआ है, पॉसिबल है कंटिन्यूएशन है। और ये जो अभी हमने देखा था यहाँ पे कल, ये हमारा यहाँ पे बन गया फॉल्स ब्रेकआउट और हमने एक अच्छा सा गिरावट देखने को मिला है। सपोर्ट पे हमने क्लोज किया है जो ये ट्रेंड लाइन था, और अब हमें ध्यान में क्या रखना है, ये कैंडल का लो जो है 21,821। कल अगर हम यहाँ पे फिर से इसके नीचे खुलते हैं, आप यहाँ पे फिर से शॉर्ट जा सकते हो 728,500 एंड फाइनल आप यहाँ पे 21,000 भी इसको वापस देख सकते हो। बैंक निफ्टी में यहाँ पे जो इसका सपोर्ट था उसके नीचे ही अब क्लोज हुआ है, तो ये जो लेवल है अभी आपके लिए यहाँ पे रेजिस्टेंस का काम करेगा 47,415 का। उसके नीचे यहाँ पे सस्टेन नहीं करेगा तो अच्छा सा शॉर्ट बनेगा आपके लिए। यहाँ पे इम्पोर्टेंट रहेगा 46,579। यहाँ पे वो लेवल जब भी ब्रेक करेगा सीधा आप देखोगे तो वहाँ पे 46,000 जाएगा, 45,800 और यहाँ पे और भी नीचे जा सकता है। कल एक्सपायरी है तो जो भी फंसे लोग होंगे उनको यहाँ पे और फंसाया जाएगा और पैनिक में सेल किया जाएगा। मार्केट में पैनिक कब आएगा, क्योंकि आज काफ़ी सारे लोग के पास यहाँ पे मार्जिन शॉर्टफॉल आएगा। अगर जिन्होंने बाई किया है एमटीएफ पे स्टॉक्स, वो यहाँ पे सेलिंग में आएगा तो आपको फर्दर गिरावट देखने को मिल सकता है। तो कल ध्यान में रखना 11 बजे के आसपास फिर से आपको सेलिंग देखने को मिल सकती है। मार्जिन शॉर्टफॉल आएगा, फर्दर यहाँ पे गिरावट आएगी, नीचे 44,000 एक सपोर्ट का काम करेगा।
फिन निफ्टी यहाँ पे नीचे एग्जैक्टली ये जो नीचे जो हमारा ट्रेंड लाइन था वहाँ पे गया है। कल हमारा डिस्कशन था कि अगर हमने ये लेवल ब्रेक किया तो पहले यहाँ पे आएगा, यहाँ पे हमने सपोर्ट ढूंढा था पर उसको भी ब्रेक करके नीचे आया हुआ है। अब आपके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट कौन सा हो जाएगा, हमने यहाँ पे सस्टेन किया है, बराबर। तो हमारा क्लोजिंग से हमें ध्यान में रखना है 21,050। 21,050 अगर ब्रेक नहीं करता है तो और ये नीचे जा सकता है। और आज का लो को ब्रेक करके, आज का लो ब्रेक करेगा तो ये जो प्रीवियसली आप देखोगे जब सपोर्ट लिया था वो लेवल है 19,800, वहाँ तक एक बार ये रास्ता खुल जाएगा इसके लिए। बाकी स्टॉक्स की बात करें तो फ्री फॉल अदानी यहाँ पे 20% डाउन है, एक टाइम था 25% के आसपास था। इसका जो लो लगा था 2733, हमारा जो सपोर्ट है 2724 था। अभी भी यहाँ पे पॉसिबल है कल आपको आप इसको 2708 तक वापस एक बार जाता हुआ देख सकते हो। इसमें आपको ध्यान में क्या रखना है कि ये आ, ये जो यहाँ पे ग्रीन कैंडल देख रहे हो ना, उसका लो जो अभी है यहाँ पे 3015, तो जब तक ये 3020 के ऊपर सस्टेन नहीं करता सेल ऑन राइज हो जाएगा, तो मौका मिलता है तो शॉर्ट कर सकते हो आप इसको। और जो भी मैं स्टॉक आपको चार्ट बता रहा हूँ दोस्तों, कोई सजेशन नहीं है, रिकमेंडेशन नहीं है, आपको लगे सही कि हाँ इधर यहाँ पे मैं शॉर्ट कर सकता हूँ तो करना। या अरे हाँ, बजाज फाइनेंस इसका नीचे जो सपोर्ट बन रहा है 62 61 है, इसके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा ये, क्योंकि हमने डबल यहाँ पे बॉटम बनाया था, इसका आज हमने ब्रेकडाउन दिया हुआ है। तो ये इसका जो लो है सिक्स फाइव नाइन फोर, वो आपको ध्यान में रखना है 6600, ये ब्रेक नहीं करेगा, फर्दर नीचे जाएगा। रिलायंस, इसमें भी फॉल्स ब्रेकआउट, यहाँ पे इसका जो लो आ, करता है यहाँ पे लो के आसपास ही है, तो बाउंस के लिए हमें 28 28 ध्यान में रखना है। या और नीचे में जैसे ये वापस 2160 को ब्रेक करता है और यहाँ पे गिरावट आ सकती है, नीचे सपोर्ट है 2630 के लिए। ऑप्शन चेन अगर यहाँ पे देखते हैं हम तो ये कल बैंक निफ्टी का है एक्सपायरी, तो उसको देख लेते हैं पहले। अभी हमें 47,000 पे हमको पुट देखने को मिल रहा है। ये जो टोटल ओआई है काफ़ी सारा तो अनवाइंडिंग हुआ है आज। जो अगर फ्रेश शॉर्ट कहे तो जो बना हुआ है फोर्टी सिक्स फाइव सेवन हंड्रेड, आज किसी को यहाँ पे पुट शॉर्ट नहीं करना था जो हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। कॉल यहाँ पे लोग भर भर के शॉर्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या होगा कि अगर एक साइड पे वेट हो गया, यानी कि पुट ही सब यहाँ पे बाय कर रहे हैं, कॉल शॉर्ट कर रहे हैं, तो कभी भी यहाँ पे रिवर्सल आ सकता है। वीक्स 27 है और आज का भी मूवमेंट आपने देखा होगा कुछ ही मिनटों में यहाँ पे 300-400 पॉइंट का हो रहा है। मैंने भी एक ट्रेड किया था, मैंने आपको बताया था कि मैंने जो शॉर्ट किया था ऑप्शन वो 1900 के ऊपर चल रहा था, 290 पॉइंट मैंने कवर किया था 3 मिनट में। तो आप समझ सकते हो कितना वॉलेटाइल है। अगर आप नए ट्रेडर हो तो बेस्ट है एक दो दिन आराम ही कर लेना।
तो यहाँ पे आपको कॉल की साइड जो ध्यान में रखना है फोर्टी सेवन फोर हंड्रेड का, उसके ऊपर सस्टेन करता है तो फर्दर शॉर्ट कवरिंग 48,000 जा सकता है। नीचे में 46,800 के नीचे जितना सस्टेन करेगा 46,000 जाने का पूरा चांस रहेगा। निफ्टी में हाईएस्ट जो शॉर्ट है 22,000 पे है और सपोर्ट जो अभी देखा है, दे रहा है वो है यहाँ पे ऑलमोस्ट सेम स्ट्राइक पे ही है 22,000 पर। अगर हम यहाँ पे वापस होल्ड करते हैं 21,820 के नीचे तो ये जो अभी 35 लाख ओपन है 22 लाख पे, वो पैनिक में आएंगे और मार्केट और नीचे जा सकता है। तो आपको क्विकली और ट्रेड मिल सकता है 820 के नीचे। वापस चलते हैं ग्लोबल क्यूज़ का तो अभी कुछ रहेगा नहीं क्योंकि अभी हमारा मार्केट ही पैनिक में है क्योंकि ये पॉलिटिकल इश्यू की वजह से। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं 15 मिनट पे देख लेते हैं कि कहाँ पे एक बार ट्रेड बन सकता है। तो यहाँ पे लोग क्या करेंगे कि ये डब्ल्यू पैटर्न को यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ से फॉल आया है, सपोर्ट लिया, तो ये कंफर्मेशन डब्ल्यू कब होगा आपका कि जब ये लो नहीं निकलेगा, 728 ब्रेक नहीं होना चाहिए और ऊपर में आपका 22,247 ब्रेक करता है तो ये डब्ल्यू पैटर्न बनेगा 22,750 टारगेट। और अगर ये यहाँ पे वापस इस लेवल को ब्रेक नहीं करता है और लो ब्रेक कर देता है तो क्या होगा, यहाँ पे एन पैटर्न बनेगा। वहाँ पे आपको एक और अच्छा सा गिरावट देखने को मिल सकता है। पैनिक है तो बहुत ही फास्ट मूवमेंट आ सकता है। जैसे आप यहाँ पे ये कैंडल देख सकते हो कितना मूवमेंट आया था, यहाँ पे हाई 23,150, लो लगा है 22,480। तो उसी हिसाब से यहाँ पे देखने को मिलेगा। एन एंड डब्ल्यू पैटर्न दोनों के लिए तैयार रहना, लेवल के बाद में ही ट्रेड करना वो अच्छा रहेगा। बैंक निफ्टी इसके लिए जो इम्पोर्टेंट है यहाँ पे 48,000 यहाँ पे उसके ऊपर गया तो डब्ल्यू पैटर्न के लिए कंफर्मेशन। लोअर साइड 46 8, 46,820 ब्रेक किया तो हमारा यहाँ पे एन पैटर्न बन सकता है। एन पैटर्न के लिए हमें यहाँ पे इस हिसाब से बनेगा हमारा, ये रिजेक्शन आया और यहाँ पे, और फिबोनाची से भी अगर आपको देखना है कि यहाँ पे कौन सा लेवल आ रहा है तो हम क्या करेंगे, हम ये हाई को मार्क करके यहाँ पे एक बार फिर से मैं इसको देख लेता हूँ, हाई, ओके, हाँ, तो अभी 47,272 एक रेजिस्टेंस है, उसके नीचे ही रहा तो यहाँ पे कंटिन्यूएशन सॉरी कंटिन्यूएशन हो सकता है। और आज के हम हाई से अगर इसको काउंट करें तो हमारा आता है 50% जो है 48,328 के आसपास। मार्केट अगर आप यहाँ से नीचे देखते हो कि यहाँ पे और कितना जा सकता है तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ से फिबोनाची लेके जो भी हाई बने, कल यहाँ पे बने और यहाँ पे, तो अभी जो हाई है उसके हिसाब से 44,850 का नीचे का टारगेट रह सकता है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आज का ये वीडियो पसंद आया होगा और अच्छा लगा है तो दोस्तों लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.